शेर और चूहे की कहानी एक बार की बात है, जब एक शेर जंगल में सो रहा था, उस समय एक चूहा उसके शरीर में उच्छल कूद करने लगा अपने मनोरंजन के लिए, इससे शेर की नींद खराब हो गई और वो उठ गया, साथ में गुस्सा भी हो गया, वहीं फिर वो जैस ही चूहे को खाने को हुआ, तब चूहे ने उससे विनती करी कि उसे वो आजाद कर दें और वो उसे कसम देता है कि कभी यदि उसकी जरूरत पड़े, तब वो जरूर से शेर की मदद के लिए आएगा, चूहे की इस साहसिकता को देख कर शेर बहुत हंसा और उसे जाने दि कुछ शिकारी जंगल में शिकार करने आए और उन्होंने अपने जाल में शेर को फंसा लिया, वहीं उसे उन्होंने एक पेड से बांध भी दिया, ऐसे में परेशान शेर खुद को छुडाने का बहुत प्रयत्न किया, लेकिन कुछ कर न सका, ऐसे में वो जोर से दहाडने लगा, उसकी दहाड बहुत दूर तक सुनाई देने लगी, वहीं पास के रास्ते से चुहा गुजर रहा था और जब उसने शेर की दहाड सुनी, तब उसे आभास हुआ की शेर तकलीफ में है, जैसे ही चुहा शेर के पास पहुँचा, वो तुरंत अपनी पैनी दांतों से जाल को कुतरने लगा और जिससे शेर कुछ देर में आजाद भी हो गया, और उसने चुहे को धन्यवाद दी, बाद में दोनों साथ मिलकर जंगल की ओर चले गए, सीख इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि उदार मन से किया गया कार्य हमेशा फल देता है,